छत्तीसगढ़ के विधानसभा चुनाव में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ गया है और उसी ट्विस्ट के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि छत्तीसगढ़ में एक नई पार्टी का उद्गम हो गया है, नई पार्टी की शुरुआत हो गई है। और नई पार्टी कौन सी है? जोहार छत्तीसगढ़ पार्टी। और ये पार्टी छत्तीसगढ़िया क्रान्ति सेना की तरफ से बनाई गई है। तो ये छत्तीसगढ़ में कितना बड़ा भौकाल लेके आने वाला है, इसी सभी चीजों को समझेंगे। अमित जी, ये पार्टी क्यों बनाए आप?
तेईस साल छत्तीसगढ़ राज बने हो गए, तेकर बाद भी छत्तीसगढ़िया मन के हक अधिकार अभी तक नहीं मिले।
जी। हाँ।
छत्तीसगढ़िया मन के, छत्तीसगढ़िया लोग मार खा रहे हैं और छत्तीसगढ़िया ही लोग जेल जा रहे हैं।
हाँ। हाँ।
छत्तीसगढ़ बना है छत्तीसगढ़ियों के लिए, लेकिन यहाँ दबे कुचले वही लोग हैं।
हाँ। हाँ।
हमारे वनांचल क्षेत्र के आदिवासी भाई लोग, अ, जेल जा रहे हैं, उनकी जमीन छीनी जा रही है। यहाँ के हमारे स्थानीय युवाओं, बेरोजगार युवाओं को अरे चपरासी की नौकरी में भी आउटसोर्सिंग करके बाहर से लाने की कोशिश हो रही है। चपरासी की नौकरी के लायक भी नहीं है हमारे छत्तीसगढ़ के युवा साथी हैं, लेकिन ये राष्ट्रीय राजनीतिक दल के लोग अपनी मनमानी कर रहे हैं और इसलिए कर रहे हैं कि क्योंकि आज तक कोई छत्तीसगढ़ियावादी, माटीवादी, महतारीवादी राजनीतिक दल था नहीं। छत्तीसगढ़िया क्रान्ति सेना शुरू से ही अपने आप को गैर राजनीतिक रूप से यहाँ की संस्कृति, भाषा, हक अधिकार, अ, बहनों के सम्मान के रक्षा के लिए, अ, आंदोलन किए हैं, लगातार जेल गए हैं। उसके बाद भी यहाँ के लोग सुधर, माने यहाँ की सरकारें सुधरी नहीं है।
हाँ।
यहाँ छत्तीसगढ़ के लोग, हम लोग महतारी कहते हैं अपनी माटी को, छत्तीसगढ़ महतारी के लोग या उनके बेटी बेटा लोग हम लोगों को कहा कि कितने दिन तक जेल जाओगे, अब आप लोगों को हमारे हक अधिकार के लिए, अ, विधानसभा जाना चाहिए और राजनीतिक दल का निर्माण करना चाहिए।
हाँ।
तो उन लोगों के कहने पे, उनके हुक्म, उनके आदेश में, छत्तीसगढ़ियों के आदेश में आज राजनीतिक दल का निर्माण हुआ है। और दिखाना यह है ये राष्ट्रीय राजनीतिक दलों को कि छत्तीसगढ़ के लोग सक्षम हैं राजनीति में भी, समाज नीति में भी।
ये एक, एक चीज बताइए मुझे कि ये छड़ी क्यों चुनाव चिन्ह आप लोग बनाए हैं? छड़ी क्या है?
भैया चुनाव आयोग दिया है, हमने मांगा था।
हाँ। हाँ।
ये बूढ़ा देव का, हमारे छत्तीसगढ़ का सबसे बड़े देवता है बूढ़ा देव, जिनको हम लोग अपने दादा जो मर जाते हैं, उनके पिताजी चले जाते हैं इस दुनिया से, उन्हीं को हम बूढ़ा देव कहते हैं, पुरखा देव, पितृ देवता कहते हैं।
हाँ। हाँ।
उन्हीं की ये निशानी है। आज बूढ़ा देव की निशानी जोहार छत्तीसगढ़ पार्टी को, अ, मिला है, चुनाव आयोग ने दिया है। मैं आपके चैनल के माध्यम से चुनाव आयोग को बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं, धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने हमको हमारे पुरखों का निशानी ये, अ, चुनाव चिन्ह दिया है, ये वॉकिंग स्टिक दिया है, ये छड़ी दिया है।
हाँ। ये हाँ।
और छत्तीसगढ़ी में छत्तीसगढ़ी में इसको गोटानी कहते हैं।
हाँ।
हमारे बाबा लोग, ये गोटानी हमारे बाबा लोग टेक टेक के चलते थे और नाती लोग लफड़ा करते थे तो इसको फंसा के खींच देते थे और ज्यादा लफड़ा करते थे तो उठा के मार देते थे।
क्या काम आता है? हाँ। अच्छा, ए, एक चीज बताइए, आप लोग क्यों इतना देर कर दिए? क्योंकि पहले चरण का नामांकन तो खत्म हो गया, दूसरे चरण का शुरू हो रहा है, इतनी देरी क्यों?
पहले नामांकन खत्म आपके लिए हुआ है, लोगों के लिए हुआ है।
हाँ।
हमारा नामांकन भरा जा चुका है, सिंबल दिया जा चुका है, बी फॉर्म दिया जा चुका है।
अच्छा।
हाँ, लेकिन हम जरा ठीक से इसको घोषित करना चाहते थे हमारे जनता की अदालत में, छत्तीसगढ़िया लोगों की अदालत में, क्योंकि उन्हीं का डिमांड था, उन्हीं की मांग थी, इसलिए उनकी उपस्थिति में थोड़ा सा ठीक ठाक तिहार मनाने की आदत है छत्तीसगढ़ियों को, हर जगह में तिहार मनाते हैं, तो हम लोगों ने अपने राज-, राजनीतिक दल को भी तिहार मनाने के रूप में, आज दिवाली तिहार जैसे लग रहा है लोगों को, <laughs> दिवाली तो बाद में आएगी।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
और छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के सभी सेनानी भाई बहनों को मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। पिछली दिवाली जेल में कटी थी मेरी, मेरी दिवाली पिछली जेल में कटी थी।
आपकी? कौन जेल भेजा था?
सरकारें जेल भेजती है और अभी की भूपेश सरकार, कांग्रेस की सरकार ने छह महीने के लिए जेल भेजा था।
कहा तो ये जाता था कि आप भूपेश बघेल की बी टीम है, उन्हीं के लिए काम करते हैं।
कौन ऐसा बी टीम होगा जो अपने ए टीम को, अपने बी टीम को जेल भेजेगा? ये सब मिथ्या बातें, अभी तो बहुत सारी बातें आएंगी। अभी
नहीं तो सभी बोल रहे हैं ना कि हम छत्तीसगढ़िया, हम छत्तीसगढ़िया, सभी पार्टी बोल रही है, बीजेपी जो कहती नहीं थी वो भी कह रही है।
वो छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना की ताकत की वजह से कह रही है। पंद्रह साल तक तो कभी नहीं कहा उन्होंने। छत्तीसगढ़ महतारी का फोटो लगा रहे हैं, उन्होंने कभी नहीं लगाया। हमारे पीछे पीछे भूपेश सरकार भी चल रही है, उनके प्रभारी आते हैं तो हम राष्ट्रीय राजनीतिक दल के लोग हैं, ज्यादा छत्तीसगढ़िया छत्तीसगढ़िया मत करिए भूपेश दाऊ, ऐसा उन्होंने कहा और ये पेपरों में छपा है आप लोगों के माध्यम से।
हाँ। हाँ।
अब आज चुनाव की बारी है तो सबको छत्तीसगढ़िया याद आ रहा है। छत्तीसगढ़ में सिर्फ छत्तीसगढ़िया नहीं चलेगा, मेरे छत्तीसगढ़ के लोग, छत्तीसगढ़ महतारी के बेटा बेटी लोग अब छत्तीसगढ़ियावादी चाह रहे हैं। पोसवा, पोसवा पड़की जिसको कबूतर कहते हैं, जो आ, कबूतर को जो पाल के रखते हैं, पालतू कबूतर की जरूरत है।
ये एक ये हाँ। हाँ।
इन लोग सब पालतू कबूतर हैं।
हाँ।
कोई कांग्रेस का पालतू कबूतर है, कोई भाजपा का पालतू कबूतर है, जितने छत्तीसगढ़िया चेहरा दिखते हैं सारे के सारे पालतू कबूतर हैं। अब पालतू कबू, कबूतर नहीं चाहिए, अब छत्तीसगढ़ महतारी को छत्तीसगढ़ियावादी बघवा बेटा चाहिए।
बनावटी है। हाँ।
और छत्तीसगढ़िया लोग कमर कस के बैठे हैं कि जैसे ही छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना का राजनीतिक दल का उदय होगा, चुनाव चिन्ह मिलेगा, हम अब उनके चुनाव चिन्ह में बटन दबा करके उनको भारी मतों से विजयी बना करके विधानसभा पहुंचाएंगे।
अभी फटाफट दो तीन सवाल पूछूंगा, उसका जवाब दीजिएगा कि अभी अभी जो चर्चा चल रही है कि हम छत्तीसगढ़िया, हम छत्तीसगढ़िया, लेकिन इस बार छत्तीसगढ़िया किसको चुनेंगे?
छत्तीसगढ़ियावादी को।
ये ये बताइए कि भूपेश बघेल जो लगातार छत्तीसगढ़ियावाद का जो मूर्ति उर्ति भी लगा रहे हैं छत्तीसगढ़ महतारी का, तो उसको उनको लगता है कि उनको फायदा होगा, लेकिन इस पर आप लोग कुछ कर पाएंगे?
भूपेश बघेल जी को पूछिएगा, कोरबा में छत्तीसगढ़ महतारी की मूर्ति लगी थी तो क्यों तुड़वा करके फेंके? आज छत्तीसगढ़ महतारी की मूर्ति लगा रहे हैं, जबकि छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना जब से छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना बना है तब से छत्तीसगढ़ महतारी चौक, छत्तीसगढ़ महतारी की मूर्ति।
कितने सीट पर लड़ेंगे चुनाव?
ये तो छत्तीसगढ़िया लोगों की पार्टी है और छत्तीसगढ़िया लोगों की संख्या कितनी है ये पूछोगे तो ये तो हास्यास्पद बात है।
बता दीजिए। कितने कि, मैं तो नब्बे सीट है,
ढाई करोड़ छत्तीसगढ़िया हैं और सारे छत्तीसगढ़िया को जोहार छत्तीसगढ़ पार्टी टिकट देगी और सारे सीटों पे लड़ेंगे और सरकार बनाएंगे जोरदार।
सारे सीटों पे। आप लोगों के सरकार बनाने के पीछे हर कोई चाहता है कि हमारी सरकार आएगी तो हम ये काम करेंगे। एक चीज होता है, जैसे कांग्रेस ने कर्जा माफी किया, अभी बीजेपी कह रही है कि हम पीएम आवास देंगे करके। आप लोगों का सबसे बड़ा मुद्दा क्या है?
शत प्रतिशत आउटसोर्सिंग खत्म, चाहे राजनीतिक आउटसोर्सिंग की बात हो, चाहे धार्मिक आउटसोर्सिंग की बात हो, चाहे नौकरी में आउटसोर्सिंग की बात हो, चाहे व्यापार में आउटसोर्सिंग की बात हो, चाहे किसी भी चीज में आउटसोर्सिंग, मंदिरों में आउटसोर्सिंग हुआ है, सारे आउटसोर्सिंग बंद करके पहले छत्तीसगढ़ महतारी के बेटा बेटी लोगों को उनका संवैधानिक अधिकार दिलाना, उनसे बच गया तो आ जाओ बनिहारी कर लो, ले जाओ पैसा।
ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में एक नई पार्टी की शुरुआत हो गई है और उस पार्टी की क्या कहानी है वो आपको बता रहा था। एक सवाल आप लोगों के लिए, एक सवाल आप लोगों के लिए, कौन सी पार्टी बनाए एक साथ बोलिए। तो अब सुन लीजिए इनकी आवाज। और अब चुनाव में बहुत बड़ा ट्विस्ट होगा और इनकी एंट्री से किसका खेल बिगड़ेगा ये आने वाला वक्त ही बताएगा।